सो आज मैं आपको अक्षर अ से एक स्टोरी सुनाने चारी हूँ सो ये है अक्षर अ अब हम हमारी स्टोरी स्टार्ट करते हैं सो ये है एक लड़का बॉय जिसका नाम अ से अमन है वो सुबा सुबा उपता है और अमन अमन जो है सुबह सुबह उटता है और वो देखता है कि उसके पापा अ से अक्पार पढ़ु है अक्पार को हम इंगिलिष में न्यूश पेपर बोलते हैं उसने अपने पापा से कहा कि पापा मुझे बजार जाकर कुछ समान लाना है तो उसके पापा ने बोला ठीक है तुम चले जाओ फिर वो जाता है अपने कमरे में और वो अ से अपने अलमारी से कपड़े निकाल के तयार हो जाता है अब फिर वो तैयार होने के बाद वो बजार पहुंचता है वो मार्केट पहुंचता है और वो वहां से कुछ समान लेता है उसने क्या क्या लिया असे अनार ये है असे अनार और उसने क्या लिया असे अम्रूद इसको हम इंगलिश में ग्वावा भी बोलते हैं और क्या लिय उसने आ से अदरक अदरक वाली चाई ममा, पापा एकिक को बहुत पसंद है और उसने आ से अनानस पी लिया, पाइनापपल और उसने गाजर मूली बहुत सारी सबज्या ली और उसने उसे घर पर जाके आ से अचार बनाया चलो तो अब हम देखते हैं हमने अक्षर अ से क्या क्या सीखा हमने सीखा अ से अनार अ से अदरक अ से अमरूद अ से अखबार अ से अनानस अ से अचार अ से अलमारी